आज का हमारा टॉपिक है Drying geometrical shapes in partition plane सबसे पहले हम line segment को discuss करते हैं इसके लिए हम एक example consider करेंगे example में हमें एक graph दिया गया है let करते हैं कि हमारे पास P और Q दो points हैं इन points को अब graph paper के उपर plot किया जाएगा P point को इस देखा plot किया जाएगा जबके Q को graph paper पर यहाँ plot किया जाएगा इन दोनों points को जब आपस में join किया जाएगा तो हमें एक line segment P Q हासिल होगी अब हम triangle को discuss करते हैं इसके लिए भी हम एक example consider करेंगे example में हमें graph दिया गया है let करते हैं कि P Q R हमारे पास 3 points हैं इन points को अब हम graph पर plot करेंगे P point को यहाँ plot किया जाएगा Q point को यहाँ plot किया जाएगा जबके R point को यहाँ plot किया जाएगा इन तेनों points को जब हम join करेंगे तो हमें एक triangle P Q R हासिल होगी अब हम rect angle को discuss करते हैं इसके लिए भी हम एक example consider करेंगे example में हमें graph दिया गया है let कीजिए कि P, Q, S और R हमारे पस 4 points है इन 4 points को अब graph paper के उपर plot किया जाएगा P point को यहां plot किया जाएगा Q को यहां plot किया जाएगा S point को यहां plot किया जाएगा जबके R point को यहां plot किया जाएगा इन जारो पॉइंट्स को जब आपस में जॉइंग किया जाएगा तो हमें एक रेट एंगल PQSR हासिल होगी So this is the lesson of this session